Asian games 2023 में नेपाल और मंगोलिया के बीच खेले गए मैच में टी ट्वेंटी क्रिकेट के सारे रिकॉर्ड ध्वस्त हो गए। इस मैच में एक बल्लेबाज ने नौ गेंद में अर्धशतक लगाया, वहीं एक अन्य बल्लेबाज ने टी ट्वेंटी क्रिकेट का सबसे तेज शतक जड़ा। इस मैच में नेपाल की टीम ने टी ट्वेंटी क्रिकेट का सबसे बड़ा स्कोर भी बनाया। इसके अलावा टीम ने एक इनिंग में सबसे ज़्यादा छक्का लगाने का रिकॉर्ड भी अपने नाम किया। एशियन गेम्स में मंगलवार को नेपाल और मंगोलिया की टीम आमने सामने हुई। इस मैच में मंगोलिया की टीम ने टॉस जीतकर गेंदबाजी का फैसला लिया। नेपाल के दोनों ओपनर जल्दी आउट हो गए, मगर इसके बाद कप्तान रोहित पौडेल और Kushal malla ने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी की। Kushal malla ने टी ट्वेंटी क्रिकेट का सबसे तेज शतक लगाया। उन्होंने सिर्फ चौंतीस गेंद में अपना शतक पूरा किया। Kushal malla ने साउथ अफ्रीका के विस्फोटक बल्लेबाज David Miller को पीछे छोड़ दिया, जिनके नाम 35 गेंद में शतक लगाने का रिकॉर्ड था। Kushal malla ने 50 गेंद में एक सौ सैंतीस रन की नाबाद पारी खेली। अपनी पारी में उन्होंने आठ चौके और बारह छक्के लगाए। Kushal malla के अलावा इस मैच में Deependra Singh airee ने भी ताबड़तोड़ बल्लेबाजी की। Deependra Singh airee ने टी ट्वेंटी में सबसे तेज अर्धशतक लगाकर Yuvraj Singh के रिकॉर्ड को ध्वस्त कर दिया। दीपेंद्र सिंह ने सिर्फ नौ गेंद में अपना अर्धशतक लगाया। उन्होंने दस गेंद में नाबाद बावन रन की पारी खेली, जिसमें आठ छक्के शामिल थे। नेपाल की टीम ने 20 ओवर में तीन विकेट पर 314 रन बनाए, जो टी ट्वेंटी क्रिकेट का सबसे बड़ा स्कोर है। इससे पहले अफगानिस्तान के नाम तीन विकेट पर दो सौ अठहत्तर रन बनाने का रिकॉर्ड था। टी ट्वेंटी क्रिकेट में पहली बार किसी टीम ने 300 रन का स्कोर पार किया है। इसके अलावा नेपाल की टीम ने इस पारी में 26 छक्के लगाए। एक इनिंग में सबसे ज़्यादा छक्का लगाने का रिकॉर्ड भी अब नेपाल के नाम दर्ज हो गया है। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।